Next हमारे पास है types of colloidal system Colloidal system की कौन-कौन सी types होती है और हर type में आप लोग देखेंगे कि एक तो है substance वो dispersion medium के तोर पे काम करेगा और दूसरा dispersed face के तोर पे काम करेगा So first यहाँ पे जो आपको type नज़र आ रही है उसमें हमारे पास liquid है जो के dispersed face में है और gas dispersion medium में है और इसका अगर system का नाम देखें तो liquid aerosol और common examples में इसमें आ जाता है mist, clouds या fog यानि कि mist या cloud में हमारे पस liquid जो है वो dispersed face के तोर पे काम कर रहा होता है नीचे downward arrow शो कर रहा है कि कम मिकदार में और जबके gas dispersing medium के तोर पे काम कर रहा होता है यानि कि ज्यादा मिकदार में तो नीचे वाली जो हमारे पस type है इसमें solid कम और gas ज्यादा और ये dust और smoke वगेरा में होता है अगर आप लग गोर करें कि solid उसमें कम होता है और gas ज्यादा होती है aerosol भी इसकी example है अगर आपने गोर किया हो तो liquid ज्यादा होता है और gas कम होती है और liquid अगर एक liquid कम मिकदार में है और दूसरा liquid ज्यादा मिकदार में है तो वो बनाते हैं हमारे पास emulsion और emulsion की example है हमारे पास cream, milk and mayo तो cream में भी हमारे पास liquid दो होते है एक dispersed face होता है और दूसरा dispersing medium होता है emulsion को ही आगे हम continue करेंगे लेकिन उससे पहले हम बकाया types भी देख लेते हैं solid अगर हमारे पास कम मिकदार में हो और liquid ज्यादा मिकदार में हो तो ये हमारे पास paints, jellies वगेरा की example में आ जाता है इसे हम soul भी कहते हैं उसके बाद gas अगर हमारे पास कम मिकदार में हो और solid ज्यादा मिकदार में हो तो ये marshmallow की example में आ जाता है उसके बाद liquid अगर कम में हो और solid ज्यादा हो तो butter या cheese वगेरा इसकी example में आ जाते हैं last हमारे पास है solid अगर कम मिकदार में हो और सॉलिड ही अगर जादा मिकदार में हो तो इस तरह के कोलोईडल सिस्टम जैसे के ओपल्स या सम इलोईज तो इस तरह के सिस्टम जो है वो कोलोईडल सिस्टम में आ जाते हैं